पाकिस्तान के T20 worldcup के स्क्वाड की अपडेट आपको दे रहा हूं। मैं आपके सामने रोस्टर रख रहा हूं जिसके अंदर काफी सारे खिलाड़ी मौजूद है। आपने कमेंट्स के अंदर बताना है कि आपका फाइनल 18 का स्क्वाड कौन सा होगा Worldcup के लिए। पाकिस्तान के रोस्टर की बात करें फॉर Worldcup तो उसके अंदर ओपनर जो पाकिस्तान के हैं वो है मोहम्मद रिजवान, साइम अयूब, साहिबजादा फरहान और अहमद शहजाद, ये चार ओपनर्स हैं। इसी के साथ साथ अगर मिडिल ऑर्डर की बात करें तो इसके अंदर आते हैं Babar azam, फखर जमान, मोहम्मद हारिस विकेट कीपर बल्लेबाज, आजम खान विकेट कीपर बल्लेबाज, इफ्तिखार अहमद, आसिफ अली और हसीबुल्लाह खान विकेट कीपर बल्लेबाज। अब इसके अंदर आप बाबर और फखर को ओपनिंग स्लॉट में भी शामिल कर सकते हैं, उनको मिडिल ऑर्डर में भी रख सकते हैं, ये डिपेंड करता है आपके अपने कॉम्बिनेशन के साथ। ऑलराउंडर्स की बात करें तो पाकिस्तान के पास जो बेस्ट ऑलराउंडर रोस्टर के अंदर आ रहे हैं वो है शादाब खान, मोहम्मद नवाज, आमिर जमाल और इसी के साथ साथ फहीम अशरफ। दो फास्ट ऑलराउंडर हो गए और दो हो गए आपके स्पिन के ऑलराउंडर। इसी के साथ साथ प्रॉपर स्पिनर्स की बात करें तो पाकिस्तान के पास स्पिनर्स में आते हैं उसामा मीर, अराफात मिनहास जो कि अंडर 19 के अंदर लड़का बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस करके दिखा रहा है, उस्मान कादिर हो गए, इसी के साथ साथ आपके अबरार अहमद, ये पाकिस्तान के पास स्पिन का स्लॉट है। अब बात करते हैं फास्ट बॉलिंग की, तो फास्ट बॉलिंग के अंदर अगर आप नाम देखेंगे तो आप भी हैरान होकर रह जाएंगे, इतने ज्यादा पाकिस्तान के पास ऑप्शन मौजूद है फास्ट बॉलिंग के अंदर। शाहीन शाह अफरीदी जो कि कैप्टन होंगे वो इसकी लाइनअप के अंदर आते हैं, नसीम शाह आते हैं, इसी के साथ साथ जमान खान आते हैं, हारिस रऊफ आते हैं, मोहम्मद वसीम जूनियर आते हैं, हसन अली आते हैं, एहसान उल्लाह खान आते हैं, अब्बास अफरीदी आते हैं, शाहनवाज दहानी आते हैं, उबैद शाह जो कि नसीम शाह के भाई हैं अंडर 19 खेल रहे हैं, मोहम्मद जिशान जो कि अंडर 19 खेल रहे हैं, शानदार किस्म के ये बॉलर है। इसी के साथ साथ आपके जिसको कहते हैं मोहम्मद हुसैन भी इसी लिस्ट के अंदर आते हैं। तो पाकिस्तान के जो फास्ट बॉलिंग की लाइनअप है वो बड़ी खतरनाक और बड़ी पेस वाली लाइनअप है। अगर इसके अंदर मोहम्मद आमिर भी शामिल हो जाए तो क्या ही बात हो जाए। तो ये जिसको कहते हैं ना पाकिस्तान का रोस्टर है फॉर Worldcup। अब इसके अंदर से आपने कमेंट्स के अंदर बताना है कि आप किन किन खिलाड़ियों को अपने स्क्वाड के अंदर 17 से 18 मेंबर्स के स्क्वाड के अंदर रखना चाहते हैं, आपने जरूर कमेंट्स के अंदर इस चीज को बताना है।